Hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग GTV देखने वालों का मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूँ, thank you so very much for watching GTV आज का जो question है ये भी immigration related है, Canada के related work permit का query है and जिन्नोंने ये पूछा है वो तकरीबन तेर्ट साल से मुझे जानते हैं and regular question पूछते रहते हैं पर उन्हें फिर भी कुछ भी समझ में नहीं आया बार-बार-बार एजिन्टों के चक्र में जाते हैं क्योंकि उनको समझ में नहीं आया कुछ भी और जब तक समझ में नहीं आएगा आप लोग कुछ नहीं कर सकते यह वीडियो मैं हिंदी में बना रही हूँ क्योंकि अब मुझे यह चीज का पता है करनाटका में, केरला में, हैडरबाद में and other states में जो लोग हैं वो मेरी वीडियोस देखते हैं तो मेरा मकसद है कि मुझे अवेर करना है तो मैं ये वीडियो हिंदी में बना रही हूँ पंजाबी की बजाए क्योंकि पंजाबी लोगों को हिंदी समझ आ जाता है तो question ये है और सबसे important बात कि इस वीडियो के बाद जो मेरा वीडियो आएगा वो जो PJP program है Canada का 2019 January में ही introduced जो हो रहा है और वो है parents and grandparents का जो permanent immigration का जो process है जो program है वो 20,000 application के लिए जो open हुआ है और बहुत ही short time के लिए open होगा क्योंकि limited application select होगे तो next video मेरा जो है उस पे होगा आप ज़रूर देखते रहे भूलने जाएं कहीं क्योंकि किसी ने whatsapp पे मुझसे ये बात कही है कि पैंजी है वीडियो दे बारे दसो ता मैं वीडियो दिले प्रिपेर कर रही है और जल्दी तो अज नहीं तक कल वीडियो ज़रूर अपलोड करांगी तो आज ज़र ज़रा कोश्चन है दीदी जी मेरे को एजेंट कैनडा का वर्क वीजा 5 साल का दिला रहा है उसमें आपको पहले मलेशिया जाना पड़ेगा वहाँ पर एक या दो महने बाद मलेशिया से कैनडा का वीजा मिलेगा पर मेरे दोस्त बता रहे हैं कि कैनड़ा में पक्का नहीं हो सकेगा पांच साल के बाद क्या करेंगे वापसी इंडिया आना पड़ेगा फिर दुबारा नहीं जा सकेगा एक बात और है जिस कंपनी में काम करोगे वो भी लिमिट से अधिक करना पड़ेगा और पैसे भी कम ही मिलेंगे और आपका पासपर्ड कंपनी के पास होगा आप कंपनी को छोड़ कर कहीं भी काम नहीं कर सकते दीदी जी आप ही बताओ क्या ऐसा हो सकता है जो कंपनी में काम करते हैं और PR भी नहीं मिलती किरपा करके मेरे इसे सवाल का उत्तर दीजिए इन्होंने अपना नंबर भी मुझे दिया है तो sorry लवपृत सिंग मेरे पस इतना टाइम नहीं है कि मैं आपका नंबर सेव करके आपको वर्टसब पे रिपलाई करूँ इसलिए मैंने ये जो वीडियो ही बनाना मुनासिफ समझा क्योंकि और लोगों को भी शायद इससे कुछ नॉलेज मिले सबसे पहली बात तो ये कि जो आदमी आपको 5 साल का वर्क वीजा दिला रहा है पहले तो उस केटेगरी का पता करके आप मेरे को बताओ कि 5 साल का डिरेक्ट वीजा कौन सा मिल रहा है परमिट उसको आपको और कौन सा ऐसा एजेंट है जो आपको पहले इंडिया से मलेशिया बेज़ेगा और दो मेने के बाद मलेशिया से कैनेडा का वर्क वीजा दिलवाएगा जो कि आप वहाँ पे 5 साल रहोगे और 5 साल रहने के बाद भी PR नहीं होगी और उसके बाद आपको वापिस भेज देंगे और वापिस आने के बाद आप कैनेडा वापिस जा भी नहीं सकेंगे ऐसा कौन सी कटेगरी का वर्क परमिट है पहले आप उसकी पूरी डिटेल भेजो कि मैं भी ढूंडूं कहां पे है वो ऐसा वीजा जो पंजाब वालों को एजेंट अजीब अजीब से वीजे बना के बता रहे हैं कौन सा वीजा है वो कौन सी कटेगरी में आप जा रहे हो कौन से वर्क परमिट पे आपके जा रहे हो मलेशिया से क्यों जा रहे हो क्या आपके दिमाग में ये बात नहीं आती कि लिमिट से ज़्यादा काम करना पड़ेगा वो कैनेडा है भीया वहाँ पे टाइम इस वेल्यू time is money, हर घंटे के पैसे मिलते हैं आपको काम करने के और जितने घंटे का काम होगा उतने घंटे का आपके work permit की उपर permission के उपर लिखा होगा आपकी contract की उपर कि आपको इतने घंटे काम करना है आपको इतनी salary मिलेगी per hour और इतना पर मंथ अगर मंतली सेलरी पर आप जा रहे हो तो वो बात को थोड़ा सा सोचो थोड़ा सा आप अपना दिमाग इस्तेमाल करो कि कैनेडा है वो दुनिया का developed country जिसमें crime rate जूजो है वो चीज है वहाँ पर क्या ऐसा rule ऐसी government है वो कि लोगों के साथ जो international workers को मंगवा के ऐसे करती है करनेडिन government ऐसा कुछ नहीं करती जो भी गलत काम करते हैं अपने ही लोगों के साथ करते हैं ताकि थोड़े पैसे बन सकें कान चाहे ऐसे पकड़ो चाहे ऐसे गुमा के पकड़ो कान तो कान ही है वो तो पकड़ेंगे या आपका मतलब फुद्दू बना रहे हैं वो बुद् सो से जादा नहीं तकरीबन पांच लाग लोग पहुंचते हैं उनके पास बेफकूफ बनने के लिए सभी के application लेते हैं सभी के interview होते हैं यहां तक कि यह भी होता है कि Kennedy number से आपको interview call भी आते हैं Skype पे interview भी होते हैं सब कुछ होता है पर सब fake होता है क्योंकि ऐसा कुछ नहीं भी है और registered जो consultant हैं वो भी करते हैं तो आप अगर qualify हैं अगर आप इतने educated हैं अगर आपके पास इतना experience है कि Canadian work permit आपको मिले और वो भी कितने लोगों को मिलता है आपको यह नहीं पता कि provincial wise nominee program है federal work का जो program है उसमें कितने workers जा सकते हैं PNP में कितने workers की जरूरत होती है यानि कि employees की जरूरत होती है कितने काम कर सकते हैं और कितने वहां पे हैं उतने ही लोगों को लोग लेते हैं ज्यादा लोगों को नहीं लेते और सिरफ पंजाब से ही लोग नहीं जाते पूरी दुनि कटेगरी का विज़ा होता है और वह बहुत लिमिटेड होते हैं क्योंकि सिजनल फार्मिंग होती है कैनडा में फुल टाइम फार्मिंग नहीं है तो कौन सी कटेगरी है आपकी आइटियाई आपने प्लंबिंग किया है अपका मेकैनिकल का डिप्लोमा है कौन सी स्टेट में क उसके बाव्यूद आपके पास पैसे हैं, तो भी आपकी गरंटी नहीं है, कि आपका नंबर आएगा, क्योंकि वो जो डिमांड होती है, वो मिनिटों में पूरी हो जाती है, और यहां पर महिनों प्रोसेस चलते रहते हैं, और आपके पैसों को लोग इस्तेमाल करते हैं, तो आपको समझ में कुछ नहीं आता, जब आप समझना नहीं चाहते, तो फिर आप बार-बार धोका ही खाएंगे, मलिशिया से इंडियन पासपर्ट को कौन सा विजा लगेगा, पहले मुझे आप ये बताएं, मलिशिया में आपको टूरेस्ट विजा दिला के ले जाएगा, क पुराने कंटेनर्स, उनके अंदर अपने लड़के, अपने बच्चे तडफते, बिलगते, भूके, प्यासे और खुजली पड़ी हुई देखे हैं मैंने वहां पे, तो जो करना है, आपको करना है, मैं आपको ये नहीं कहती कि आप मत करो, पर जो करना है, अपने इस दिम लोग आपको बेफकूफ बना रहे हैं, थोड़ा सा जागरित करिए अपने आपको, 2019 आ चुका है, इमिग्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुके हैं नए, और 2020 में मून के उपर जो है दुनिया रहने जाना शुरू करेगी, 2020 में आप तो कैनड़ा की बात कर रहे हैं, लोग मून पे जाने की त्यारी कर रहे हैं, थोड़ा सा एडवांस करो अपने आपको, अपनी सोच को थोड़ा सा बढ़ाओ, कि क्या कर रहे हैं हम लोग, फिर हम कितने क्रिमिनल रिकॉर्ट पैदा करके, हम कितने बार केसे करेंगे एजेंट्स के खिलाफ, जब हमको खुदी नह ने बनाए हैं, तक करीबन 400-500 वीडियो में से, 300 वीडियो इमिग्रेशन पे हैं, वो भी एकदम सीधी सरल भाश्या में कि इमिग्रेशन क्या है, वीजा क्या है, वर्क परमिट क्या है, सब कुछ, थोड़े बहुते रूल और क्वाइंट एवरी येर बदलते हैं, पर तक क सारे वीडियो पंजाबी में बने हैं, हिंदी में मैंने बाद में बनाने शुरू किये हैं, तो क्यों नहीं देखते आप लोग वीडियो, क्यों आप अपने जिंदगी का, अपने केरियर का सत्यानाश मारने पे बैठे हुए हैं, पैसे आपके पास है नहीं, जो है वो भी बेच भूच के एकठा करके आप ऐसे लोगों को देना चाहते हैं, जो आपको पता नहीं, कौन से टाइम की बात कर रहे हो आप, 1960 की बात कर रहे हो, या 1950 की बात कर रहे हो, यह 2019 चल रहा है, कि जब वहां पे, अब बायमेट्रिक होता है, आपके फिंगर प्रिंट्स होते है कैसे आप से कोई जादा काम करवा सकता है, क्या आपको जेल में बंद करके, पासपोर्ट रखके काम करवाएगा, क्या ऐसी कोई कंट्री है, अब तो UAE में, अफगानिस्तन में भी ऐसा नहीं होता, साओधी में भी नहीं होता, ऐसा, जहां पर दूसरे बहुत strict laws हैं, जहां I am really upset about this that I am really worried about that I am really worried about this, thank you for watching